हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम इंग्लिश का 36 चैप्टर करेंगे जिसका नाम है Gadge Maharaj. ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा हिंदी में, ठीक है? लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिया, अगर आप नहीं देखो तो देख लो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में मैंने एक लिंक दिया है, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोज मिल जाएंगे। ओके, चलो अभी स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या है। यहाँ पे देखो, Gadge Baba was a modern saint. Modern मतलब बच्चों आप बोल सकते हो नए जमाने के या तो आधुनिक, सेंट मतलब बच्चों साधु। यहाँ पे क्या बोला कि गाडगे बाबा जो है वो एक नए जमाने के साधु थे। देखो ये गाडगे बाबा है, देखो इनको बोला है। He lived many years ago but he still remembered for the great work he did in thousands of places. Live मतलब बच्चों रहना, मेनी मतलब बच्चों बहुत, ईयर मतलब बच्चों साल, बट मतलब लेकिन, स्टिल मतलब बच्चों अब, अब भी, रिमेंबर मतलब बच्चों याद करना, ग्रेट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो महान, वर्क मतलब काम, डिड मतलब बच्चों करना, थाउजेंड मतलब बच्चों हजार, प्लेसेस मतलब जगह। यहाँ पे क्या बोला है कि लेकिन वो आ, लेकिन इतने सालों के बाद आज भी उन्हें याद किया जाता है क्योंकि जो काम उन्होंने हजारों जगहों पर अच्छे काम किए थे उन कामों की वजह से उन्हें आज भी याद किया जाता है। What did he look like? Look मतलब बच्चों लुक लाइक मतलब बच्चों दिखना, ठीक है। व्हाट मतलब बच्चों क्या, क्या यहाँ, यहाँ पे क्या बोला है कि वो कैसे दिखते थे, देखते हैं वो कैसे दिखते थे, कैसा है। Silver hair, brown eyes, fair skin, big tall and stout body. Silver hair मतलब बच्चों सफेद बाल, ब्राउन आईज, आईज मतलब बच्चों आंख, स्किन मतलब बच्चों चमड़ी, बिग मतलब बच्चों बड़ा, टॉल मतलब लंबा, स्टाउट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो हट्टा कट्टा, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला है कि उनके वो कैसे दिखते थे गाडगे बाबा, यहाँ पे बताया कि उनके सफेद बाल थे, उनकी ब्राउन आंखें थी, उनकी गोरी जो स्किन है वो जो चमड़ी है उनकी गोरी थी, और वो बड़े थे और वो लंबे थे और वो हट्टे कट्टे थे। He wrapped a lungi around the waist and wore a torn but clean shirt. Wrap मतलब जो लपेटना, लुंगी देखो बच्चों ये जो इन्होंने पहना है इसको लुंगी बोलते हैं, ठीक है। अराउंड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो आजू बाजू, वेस्ट मतलब बच्चों कमर, वोर मतलब पहनना, टोन मतलब बच्चों फटा हुआ, क्लीन मतलब साफ, शर्ट मतलब बच्चों जो हम शर्ट पहनते हैं ऊपर का जो कपड़ा रहता है हमारा शर्ट उसको बोलते हैं। यहाँ पे क्या बोला है कि उन्होंने एक लुंगी अपने चारों तरफ, कमर के चारों तरफ लपेटा हुआ था और उन्होंने एक फटी हुई शर्ट पहनी थी, लेकिन वो साफ सुथरी थी एकदम। A cloth shoe adorned one foot while the other foot was many time bare. Cloth मतलब बच्चों कपड़ा, शू मतलब जूता, अडोर्न मतलब बच्चों अब जो सुंदर लगना, फुट मतलब बच्चों पैर, अदर मतलब बच्चों दूसरा, मेनी मतलब बच्चों बहुत, टाइम मतलब समय, बेर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो जो बिना कपड़े का रहे। यहाँ पे क्या बोला है कि जो उनका एक पैर था वो कपड़े से अ, कपड़े की वजह से बहुत ही सुंदर लग रहा था और जो दूसरा पैर था उनका वो हमेशा बिना कपड़े के रहता था। जैसे एक पैर पे उनके कपड़ा लिपटा रहता, दूसरे पैर पे कुछ भी नहीं रहता था। He always carried a bowl and a stick. Always मतलब बच्चों हमेशा, कैरिड मतलब बच्चों ले जाना, बाउल मतलब प्याला, स्टिक मतलब छड़ी। क्या बोला यहाँ पे कि वो हमेशा एक प्याला और एक छड़ी लेकर अपने साथ में रखते थे अपने साथ में। Because of his bowl और a Gadge, people started calling him Gadge Baba और Gadge Maharaj. बिकॉज मतलब इसलिए, बाउल मतलब प्याला, गाडगे, गाडगे बच्चों मतलब प्याले को हम मराठी में गाडगे बोलते हैं। पीपल मतलब लोग, स्टार्टेड मतलब बच्चों शुरू करना, कॉलिंग मतलब बच्चों आप बोल सकते हो आवाज लगाना, लगाना है तो बुलाना। यहाँ पे क्या बोला है कि उस प्याले की वजह से जो साथ में लेकर चलते थे, या आप बोल सकते हो गाडगे, लोग इसकी वजह से उन्हें गाडगे बाबा या तो Gadge Maharaj बुलाना शुरू कर दिए। His real name was Debuji Zingraji Janorkar. Real मतलब बच्चों असली, नेम मतलब नाम। यहाँ पे क्या बोला है कि उनका असली नाम था देबूजी देबूजी जिंगराजी जानोरकर, ये इनका असली नाम था, ठीक है, लेकिन लोग उन्हें गाडगे बाबा बुलाते थे। आगे देखते क्या है। He never stayed long in one place. Never मतलब बच्चों कभी नहीं, स्टेड मतलब बच्चों रहना, लॉन्ग मतलब बच्चों लंबा, प्लेस मतलब जगह। यहाँ पे क्या बोला है कि वो कभी भी एक जगह पर बहुत लंबे समय तक नहीं रहे। He slept only on a rough blanket and used only his own arms as a pillow. Slept मतलब जो सोना, ओनली मतलब सिर्फ, रफ मतलब बच्चों आप बोल सकते हो जो खदबीदा रहे, ओके, जो एकदम स्मूथ नहीं रहे। ब्लैंकेट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो चद्दर या तो कंबल आप बोल सकते हो। यूज मतलब बच्चों इस्तेमाल करना, ओन मतलब बच्चों खुद, आर्म मतलब बच्चों हा, हाथ, पिलो मतलब तकिया। यहाँ पे क्या बोला है कि वो हमेशा एक रफ जो चद्दर रहती थी वो इस्तेमाल करते थे और वो अपने हाथ को तकिए जैसा इस्तेमाल करते थे, ठीक है। He roamed from village to village spreading his message of cleanliness, humanity and the importance of education. Roam मतलब जो घूमना, विलेज मतलब गांव, स्प्रेडिंग मतलब बच्चों फैलाना, मैसेज मतलब बच्चों आप बोल सकते हो संदेश, क्लीनलीनेस मतलब बच्चों सफाई, ह्यूमैनिटी मतलब बच्चों इंसानियत, इंपॉर्टेंस मतलब बच्चों मतलब बच्चों महत्वपूर्ण या तो आप बोल सकते हो खासियत, एजुकेशन मतलब बच्चों पढ़ाई। यहाँ पे क्या बोला है कि वो एक गांव से दूसरे गांव घूमते थे और वो अपना जो भी मैसेज था, जो उनका संदेश था सफाई का, इंसानियत का और एजुकेशन मतलब पढ़ाई की जो भी महत्वपूर्ण है, महत्वपूर्णता है, वो उसके वो मैसेज वो फैलाते थे हर जगह। He was not bothered by hunger और थर्स्ट। बॉदर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो परेशान, हंगर मतलब बच्चों भूख, थर्स्ट मतलब प्यास। यहाँ पे क्या बोला है कि वो कभी भी भूख या प्यास से परेशान नहीं होते थे। What he liked was bhajan, kirtan and teaching people.
व्हाट मतलब बच्चों क्या, लाइक मतलब पसंद, भजन मतलब भजन मतलब बच्चों जो हम मंदिर में जो गाते हैं वो अ, कीर्तन, टीचिंग मतलब बच्चों सिखाना, पीपल मतलब लोग। यहाँ पे क्या बोला कि उन्हें क्या पसंद था, लोगों को भजन, कीर्तन ये सब अ, ये सब इन्हें पसंद था और लोगों को सिखाना, पढ़ाना, ये सब चीज़ें उनको पसंद थी। Thousands of people flock to listen his kirtan. Thousand मतलब बच्चों हज़ार, पीपल मतलब बच्चों लोग, फ्लॉक मतलब बच्चों आप बोल सकते हो झुंड में, लिसन मतलब बच्चों सुनना। अ, यहाँ पे क्या बोला है कि हज़ार हज़ारों की संख्या में लोग जमा होते थे उनकी कीर्तन सुनने के लिए। ठीक है, आगे देखो क्या है अभी आपको। His kirtans used to be very lively. Views मतलब जो आप बोल सकते हो कि इस्तेमाल, वेरी मतलब जो बहुत, यहाँ पे क्या होता है कि उनके कीर्तन बहुत ही ज़्यादा लिवली, बहुत ही अच्छे, बहुत ही ज़्यादा आकर्षक होते थे। He would not simply give lectures. Lecture मतलब बच्चों आप बोल सकते हो भाषण, सिंपली मतलब बच्चों आसानी। यहाँ पे क्या बोला कि वो एकदम आसानी से एकदम सीधे सीधे भाषण नहीं देते थे। He would often put questions to the audience to keep up their interest. Often मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बार बार, क्वेश्चन मतलब सवाल, पुट मतलब बच्चों रखना, ऑडियंस मतलब जनता, इंटरेस्ट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो दिलचस्पी। यहाँ पे क्या बोला है कि वो लोगों के सामने सवाल रखते थे, जनता के सामने जो उन्हें सुनने के के लिए आते थे उनके सामने वो सवा-, सवाल रखते थे ताकि लोग उन, उन इंटरेस्ट दिखाए, लोग अपनी दिलचस्पी दिखाएँ। Then he would show them how absurd they were in their words and actions. Then मतलब बच्चों तब, शो मतलब बच्चों दिखाना, हाउ मतलब बच्चों कैसे, कैसे, एब्सर्ड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बेतुका, वर्ड मतलब बच्चों शब्द, एक्शन मतलब काम। और तब वो उन्हें ये दिखा देते कि वो अपने काम में और अपने शब्दों में कितने अ, बुरे थे, वो क्या चीज़ें गलत करते थे। For example he would ask, ask मतलब बच्चों पूछना, ही मतलब वह। यहाँ पे क्या बोला कि फॉर एग्जाम्पल वह वो क्या पूछते थे, वो ये सब पूछते थे, क्या है देखो, how many gods are there. How मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कितने, अ, कितने, गॉड मतलब बच्चों, गॉड मतलब बच्चों भगवान। क्या यहाँ पे क्या वो पूछ रहे हैं कि हाँ कितने भगवान होते हैं, तो लोग क्या जवाब दे रहे हैं, वन मतलब एक, ये वो लोग जवाब दे रहे हैं। फिर देखो क्या बोल रहे हैं, you worship Khandoba, Mhasoba, Viroba and Vitthal and so on, you worship many more don't you. Worship मतलब बच्चों प्रार्थना करना, पूजना। मेनी मोर मतलब बच्चों और भी ज्यादा। यहाँ पे वो क्या बोल रहे हैं कि और आप लोग जो खान-, खांडोबा है, मासोबा है, विरोबा एंड वित्तल है, आप लोग इन सब की प्रार्थना, इन सब की पूजा करते हो। लोग क्या बोल रहे हैं, यस मतलब हाँ। आगे देखो क्या है, your actions show that you believe that there are a number of gods.
एक्शन मतलब बच्चों आप बोल सकते हो काम, शो मतलब दिखाना, बिलीव मतलब बच्चों यकीन करना, नंबर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो संख्या, गॉड्स मतलब भगवान। और वो क्या बोले कि ये तुम्हारे जो एक्शंस है, ये ये जो तुम्हारे एक्शन है, ये तुम्हें ये विश्वास दिलाते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे भगवान होते हैं। And yet you said a little while ago that you worship one God, were you asleep then? Yet मतलब बच्चों अब तक, सेड मतलब बच्चों बोलना, लिटिल वाइल अगो मतलब मतलब बच्चों थोड़े समय पहले, वर्शिप मतलब बच्चों पूजना, गॉड मतलब बच्चों भगवान, अस्लीप मतलब बच्चों सोते रहना। और वो क्या, तब देखो जब सब लोग बोल रहे हैं कि आपके ये, जब गाडगे बाबा ने बोला कि आपके एक्शन से मालूम पड़ता है, आपके का हरकत से मालूम पड़ रहा है कि बहुत सारे भगवान होते हैं। फिर देखो वो क्या बोलते हैं कि लेकिन अब तक जो मैं अब तक कुछ समय पहले जब आ, मैं पूछा था क्या सिर्फ एक भगवान होते हैं, तब तुमने हाँ बोला था, क्या तब वो टाइम पे तुम सो रहे थे? क्योंकि देखो लोग ने बा, बाद में बोला कि वो बहुत सारे भगवान की पूजा करते हैं। तो वही गाडगे बाबा बोल रहे हैं कि अभी कुछ समय पहले तो तुमने बोला था सिर्फ एक भगवान की पूजा करते हो, अभी ऐसा क्यों बोल रहे हो कि भगवान बहुत सारे होते हैं? ये गाडगे बाबा उनको पूछ रहे थे। आगे देखते हैं, यहाँ पे देखो क्या है, the audience would be the audience would be taken by surprise. Audience मतलब बच्चों जनता, टेकन मतलब बच्चों लिया, सरप्राइज मतलब आश्चर्य, मतलब बच्चों जो ऑडियंस थी, जो जनता थे वो बहुत ही ज्यादा आश्चर्यचकित हो जाते थे। Then they would listen more attentively to the Baba. Baba would say attentively मतलब बच्चों आप बोल सकते हो बहुत ही ज्यादा ध्यान से, देन मतलब तब, लिसन मतलब सुनना। यहाँ पे क्या बोला है कि तब जो ऑडियंस से जो लोग थे वो और भी ज्यादा ध्यान से सुनने लगते थे और जो बाबा थे वो बोलते थे, क्या देखते हैं, you offer things to God in return for his favour don't you. Offer मतलब बच्चों प्रस्ताव, थिंग्स मतलब बच्चों चीजें, गॉड मतलब भगवान, रिटर्न मतलब बच्चों वापिस, फेवर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो एहसान बोल सकते हो। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं गाडगे बाबा कि और तुम भगवान को आ, उनके जो भी वो आ, अच्छा आपके लिए करते हैं उनके फेवर में मतलब उनके एहसान चुकाने के लिए आप उनको चीजें देते हो, ऐसा क्या आप नहीं करते हो? तब लोग क्या बोल रहे हैं, येस we do. Yes मतलब हाँ, वी डू मतलब बच्चों वी मतलब हम, डू मतलब करना। तो लोग क्या बोल रहे हैं, हाँ हम करते हैं ऐसा। अब देखो गाडगे बाबा क्या बोल रहे हैं, and don't you say God my child is ill, please make him well, I will offer you a goat. Don't you मतलब बच्चों यहाँ पे बोल सकते हो तुम नहीं, से मतलब बच्चों बोलना, गॉड मतलब भगवान, चाइल्ड मतलब बच्चा, इल मतलब बच्चों बीमार, मेक मतलब बच्चों बनाना, हिम वेल मतलब बच्चों अच्छा, ऑफर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो प्रस्ताव, गोट मतलब बकरी।
यहाँ पे क्या बोला है और गाडगे बाबा भी क्या बोल रहे हैं कि क्या तुम गॉड से भगवान से ऐसा नहीं बोलते हो कि भगवान मेरा बच्चा बीमार है, आप इसे कृपया करके अच्छा कर दो और मैं आपको एक बकरी चढ़ाऊँगा, बकरी का मैं चढ़ावा दूँगा। तब लोग क्या बोल रहे हैं, येस we do. Yes मतलब हाँ, वी मतलब हम, डू मतलब करना। लोग क्या बोल रहे हैं, हाँ हम ऐसा करते हैं। अब देखो गाडगे बाबा वापस क्या बोल रहे हैं, and don't you say that if God lets go the two legged child you will offer him in return a four legged animal. Don't you मतलब बच्चों तुम नहीं, से मतलब बच्चों बोलना, गॉड मतलब बच्चों भगवान, गो मतलब जाना, टू लेग मतलब बच्चों दो पैर, चाइल्ड मतलब बच्चा, ऑफर मतलब बच्चों आप बोल सकते हो प्रस्ताव, रिटर्न मतलब बच्चों वापिस, फोर लेग मतलब बच्चों चार पैर, एनिमल मतलब जानवर। अब यहाँ पे गाडगे बाबा क्या बोल रहे हैं, क्या कि तुम ऐसा नहीं बोलते हो भगवान से कि आप मेरे बच्चे को चलना च, च, जो दो पैर है वो अपने पैरों पे चलने लगे और मैं आपको एक चार पैरों वाला जानवर मैं आपको चढ़ाऊँगा। तो लोग क्या बोले, वी डू, वी मतलब हम, डू मतलब करना। लोग क्या बोले हैं, हम करते हैं ऐसा। अब देखो भगवान अभी गाडगे बाबा वापस क्या बोल रहे हैं, why can God who created this world be so cruel, can he be so greedy, can he be bribed. Why मतलब बच्चों क्यों, गॉड मतलब भगवान, क्रिएटेड मतलब बच्चों बोल सकते हो बनाना, वर्ल्ड मतलब बच्चों अब उसको संसार या तो दुनिया, क्रूएल मतलब बुरा, ग्रीडी मतलब बच्चों लालची, ब्राइब मतलब बच्चों रिश्वत देना, ठीक है। अब गाडगे बाबा क्या बोल रहे हैं, अ, लेकिन क्यों जो भगवान ने पूरी दुनिया को बनाया क्या वो कभी इतने बुरे हो सकते हैं कि उ- उनको ये सब चीजों की लालच रहे और उन्हें रिश्वत दी जा सके। तब लोग क्या बोल रहे हैं, नो मतलब नहीं। आगे देखो क्या है, do you think killing and eating one of the God's creatures will please him, will he bless you for that. Think मतलब बच्चों सोचना, किलिंग मतलब बच्चों मारना, ईटिंग मतलब खाना, गॉड मतलब बच- बच्चों भगवान, क्रिएचर मतलब जीव, प्लीज मतलब बच्चों आप यहाँ पे बोल सकते हो यहाँ पे खुशी, ब्लेस मतलब बच्चों आशीर्वाद। यहाँ पे क्या बोला है बच्चों, अ, यहाँ पे बोला है कि क्या तुम ऐसा सोचते हो कि जो भगवान ने जो ये सब जीव को बनाया है इनको मारना और इनको खाने से भगवान खुश होएँगे और वो तुम्हें आशीर्वाद देंगे। तब लोग देखो क्या बोले, then the audience would realise how wrong their thinking was. Then मतलब बच्चों तब, ऑडियंस मतलब जनता, रियलाइज मतलब बच्चों आप बोल सकते हो महसूस करना या तो पता चलना, रॉन्ग मतलब बच्चों गलत, थिंकिंग मतलब सोच। यहाँ पे क्या बोले, तब जाके लोगों को ये मालूम पड़ता था कि उनकी जो सोच थी वो कितनी गलत थी। They would promise to be more thoughtful. Promise मतलब बच्चों वादा, थॉटफुल मतलब बच्चों अब बोल सकते हो सोचना। तब जाके लोग ये प्रॉमिस करते थे, ये वादा करते थे कि वो और भी ज्यादा ये सब चीजों के बारे में सोचेंगे, ठीक है। आगे देखो क्या है, After the kirtan people flock to touch Gadge Baba's feet. After मतलब बच्चों बाद में, पीपल मतलब लोग, फ्लॉक मतलब बच्चों आप बोल सकते हो झुंड में या तो ग्रुप में, टच मतलब बच्चों छूना, फीट मतलब पैर। यहाँ पे क्या बोला है कि कीर्तन होने के बाद लोग झुंड में जमा हो जाते थे गाडगे बाबा का पैर छूने के लिए। But he wouldn't allow anyone to do that. But मतलब बच्चों लेकिन, अलाउ मतलब बच्चों अनुमति, एनीवन मतलब बच्चों कोई भी। यहाँ पे क्या बोला है, लेकिन जो गाडगे बाबा थे वो किसी को इसकी अनुमति नहीं देते थे कि उस उनका कोई पैर छुए। He didn't like people touching his feet. Like मतलब बच्चों पसंद, पीपल मतलब लोग, टचिंग मतलब बच्चों छूना, फीट मतलब पैर। यहाँ पे क्या बोला है, उन्हें जरा भी ये पसंद नहीं था कि लोग उनके पैर छुए। As soon as the kirtan was over he sped away leaving the crowds far behind. As soon as मतलब बच्चों आप बोल सकते हो जैसे ही, ओवर मतलब बच्चों खत्म, स्पेड मतलब बच्चों जल्दी से निकलना, अवे मतलब दूर, लीविंग मतलब बच्चों छोड़ना, क्राउड मतलब भीड़, बिहाइंड मतलब पीछे। यहाँ पे क्या बोला है कि जैसे ही कीर्तन खत्म हो कीर्तन खत्म होता था वो जल्दी से वहाँ से दूर निकल जाते थे, भीड़ को पीछे बहुत पीछे छोड़ते हुए। Develop good qualities, that's all, there was no point in touching my feet he said. Develop मतलब बच्चों विकसित करना, क्वालिटीज मतलब गुण, ऑल मतलब बच्चों सब, टचिंग मतलब बच्चों छूना, फीट मतलब पैर, सेड मतलब बोलना। अभी देखो गाडगे बाबा क्या बोल रहे हैं कि अपने अंदर अच्छे गुण विकसित करो, अच्छी जो अच्छी जो बातें हैं वो विकसित करो, ये बस यही है, मेरा पैर छूने का कोई भी मतलब नहीं है, ऐसा उन्होंने बोला। ठीक है, आगे देखते हैं क्या है। Baba followed one rule to the end of his life. Followed मतलब बच्चों आप बोल सकते हो, मतलब बच्चों आप बोल सकते हो पालन करना, रूल मतलब नियम, एंड मतलब बच्चों आखिर, लाइफ मतलब जिंदगी। देखो बच्चों यहाँ पे क्या बोला है कि जो बाबा थे, गाडगे बाबा थे, उन्होंने अपनी लाइफ में एक ही नियम का पालन किया। वो क्या नियम है देखते हैं। Whenever he went, be it a village, town और और a small settlement, he asked for sturdy brooms, spades and pans. Whenever मतलब बच्चों, वेर मतलब बच्चों जहां भी, वेंट मतलब बच्चों जाना, बी मतलब बच्चों होना, विलेज मतलब बच्चों गांव, टाउन मतलब शहर, स्मॉल सेटलमेंट्स मतलब बच्चों छोटी बस्ती, आस्क मतलब बच्चों पूछना, स्टडी मतलब बच्चों मजबूत, ब्रूम मतलब ब्रूम्स मतलब जो जो झाड़ू, स्पेड मतलब फावड़ा, पेन मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि जो पेन जिसमें हम कचरा वो सब उठाते हैं वो। क्या बोला यहाँ पे कि जहां भी वो जाते थे, चाहे वो गांव हो या एक शहर हो या एक छोटी सी बस्ती हो, वो लोगों से एक मजबूत झाड़ू, एक फावड़ा और एक पेन मांगते थे। और क्या करते थे फिर देखते हैं, then he would sweep and clean the whole area.
देन मतलब बच्चों तब, स्वीप मतलब बच्चों झाड़ू, अब बच्चों झाड़ू लगाना, क्लीन मतलब बच्चों साफ करना, होल मतलब बच्चों पूरा, एरिया मतलब बच्चों इलाका। यहाँ पे क्या बोला है, तब वो क्या करते थे, तब फिर उसके बाद वो वहाँ का ज-, वहाँ झाड़ू मारते थे और पूरे इलाके को साफ कर देते थे वो। Soon other people joined him but he did not wait for that to happen. Soon मतलब बच्चों जल्द, पीपल मतलब लोग, अदर मतलब बच्चों दूसरे, जॉइन मतलब बच्चों अब बोल सकते हो आकर साथ देना, बट मतलब लेकिन, वेट मतलब इंतजार करना, हैपन मतलब होना। यहाँ पे क्या बोला है कि जल्द ही लोग उनको ज्वाइन कर लेते थे, उनके साथ आ जाते थे, लेकिन वो इस, इस चीज का वेट नहीं करते थे, इंतजार नहीं करते थे, वो अपना काम शुरू कर देते थे, झाड़ू लगाना, सफाई करना। He started sweeping and cleaning the places himself. Started मतलब बच्चों शुरू करना, स्वीपिंग मतलब झाड़ू लगाना, क्लीनिंग मतलब सफाई करना, प्लेस मतलब जगह, हिमसेल्फ मतलब खुद से। क्या यहाँ पे बोला है कि वो खुद से झाड़ू लगाते थे और सफाई शुरू कर देते थे। And if any bystander tried to, uh, to bow to Baba while he was busy in their wo-, in this work, that person would get a smack of the broom on the back. If मतलब बच्चों अगर, एनी मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कोई, बाईस्टैंडर मतलब बच्चों क्या होता है, दर्शक, देखने वाला, जो खड़ा होकर देखता है। बो मतलब बच्चों आप बोल सकते हो माथा टेकना, वाइल मतलब बच्चों जब, बिजी मतलब व्यस्त, वर्क मतलब काम, पर्सन मतलब बच्चों आप बोल सकते हो आदमी, स्मैक मतलब बच्चों आप बोल सकते हो मारना, ब्रूम मतलब झाड़ू, बैक मतलब पीछे। यहाँ पे क्या बोले हैं कि अगर कोई जो वहाँ पे खड़ा होकर देख रहा है वो कोशिश करता है कि ब-, गाडगे बाबा के यहाँ माथा टेके उनके पैर पर, पैर पे, जब वो व्यस्त हो अपने काम के लिए, तो वो उ-, उ-, उसके पीछे झाड़ू से मारते थे। आगे देखो क्या है, you don't do any of this work yourself and when somebody else try to do it you put yourself in the way, move aside. See how nice and welcoming this village looks when it is clean. Work मतलब बच्चों काम, योरसेल्फ मतलब बच्चों खुद, व्हेन मतलब जब, समबडी मतलब बच्चों कोई, एल्स मतलब बच्चों अन्य, ट्राई मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कोशिश करना, पुट मतलब बच्चों रखना, योरसेल्फ मतलब बच्चों खुद, वे मतलब रास्ता, मूव असाइड मतलब बच्चों सा-, किनारे हो जाओ, सी मतलब देखो, नाइस मतलब बच्चों अच्छा, विलेज मतलब गाँव, लुक मतलब बच्चों दिखना, व्हेन मतलब जब, क्लीन मतलब साफ। अभी गाडगे के बाबा क्या बोल रहे हैं कि तुम खुद तो कोई काम करते नहीं हो साफ सफाई का, लेकिन अगर कोई काम करता है तो तुम अपने आप को बीच में डाल देते हो, अब साइड हो जाओ, किनारे हो जाओ और देखो ये गाँव कितना अच्छा साफ सुथरा दिख रहा है और कितना ये बहुत ही ज्यादा सुंदर लग रहा है। ऐसे गाडगे बाबा बोलते थे जब उनका कोई माथा, उनके पैर पर जब कोई माथा टेकने की कोशिश करता था। ठीक है, अभी चलो बच्चों आगे देखते हैं आगे क्या है। यहाँ पे देखो अभी अगले पेज पे आपको क्या दिया हुआ है, यहाँ पे देखो क्या बोला है यहाँ पे, if you visit a holy place in Maharashtra like Pandharpur और नासिक और देहू और Alandi, you will see the, the work Gadge Baba did in these places. Visit मतलब बच्चों आप बोल सकते हो यात्रा करना, होली प्लेस मतलब बच्चों धार्मिक जगह, होली मतलब धार्मिक, प्लेस मतलब जगह।
पंढरपुर देखो Maharashtra, ये हम जहाँ पे रहते हैं इसका नाम है पंढरपुर भी एक जगह का नाम है जहाँ जो Maharashtra में है। नासिक, देहू, आलंदी, ये सब जगह का नाम है। सी मतलब देखना, वर्क मतलब काम, डिड मतलब बच्चों करना, प्लेसेस मतलब जगह। अब देखो यहाँ पे जो राइटर है, जो लेखक है, वो आपसे बात कर रहे हैं। क्या बोल रहे हैं कि अगर आप यात्रा करके जो ये धार्मिक जगह है Maharashtra में, जैसे पंढरपुर, नासिक और देहू, आलंदी, ये सब जगहों पर अगर आप जाओगे तो आप यहाँ पर देखोगे कि गाडगे बाबा ने कितने अच्छे काम यहाँ पर किए हैं। He himself worked hard, asked for help and built free boarding places, ghats on the rivers and water spouts. Himself मतलब बच्चों खुद, वर्क मतलब बच्चों, वर्क मतलब बच्चों काम करना, हार्ड वर्क हार्ड मतलब बच्चों मेहनत से काम करना, आस्क मतलब पूछना, हेल्प मतलब मदद, बिल्ड मतलब बता-, बनाना, फ्री मतलब बच्चों अब उसको मुफ्त, घाट मतलब बच्चों जो नदी के किनारे घाट है जहाँ पे कपड़े उपड़े धुलते हैं वो, वाटर स्पाउट्स मतलब बच्चों पानी की टोटी, पानी की नल आप बोल सकते हो। यहाँ पे क्या बोला है कि वो खुद बहुत ही मेहनत से काम करते थे और लोगों से मदद के लिए पूछते थे और वहाँ पे वो लोगों के लिए फ्री में बोर्डिंग प्लेसेस बनाते थे और घाट बनाते थे नदी के पास, और पानी की टोटी भी, पानी की नल भी बनाते थे ताकि वो गरीबों के लिए वो सब अवेलेबल रहे। किसके देखो आगे क्या है, for the poor, helpless, disabled and the needy he started places that offered food free of cost. Poor मतलब जो गरीब, हेल्पलेस मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि, अ, जो जिनको मदद की जरूरत रहे, डिसेबल मतलब बच्चों अपाहिज, नीडी मतलब बच्चों जरूरत, जरूरतमंद, स्टार्टेड मतलब बच्चों शुरू करना, प्लेस मतलब जगह, ऑफर्ड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो देना या तो, अ, पेश करना, फूड मतलब बच्चों खाना, फ्री मतलब बच्चों मुफ्त। यहाँ पे क्या बोला है कि और वो गरीब, लाचार और अपाहिज लोग जो थे, जो जरूरतमंद लोग थे, उनके लिए एक जगह शुरू की जहाँ पे उन्हें फ्री में खाना मिलता था, जिसके लिए वो एक भी पैसा नहीं लेते थे। He built schools, colleges and hostel for children. Build मतलब बच्चों बनाना। यहाँ पे क्या बोला है कि वो स्कूल, कॉलेज और हॉस्टल बच्चों के लिए बनाया। He saw God in the poor and miserable people. Saw मतलब बच्चों देखना, गॉड मतलब भगवान, पुअर मतलब बच्चों गरीब, मिजरेबल मतलब परेशान, पीपल मतलब लोग। यहाँ पे क्या बोला है, जो गाडगे बाबा थे वो लो, गरीब लोग और परेशान लोगों में, अ, अ, लोगों में भगवान को देखते थे। Serving these people was his way of serving God. Serving मतलब बच्चों शे-, सेवा करना, पीपल मतलब लोग, वे मतलब बच्चों रास्ता, सर्विंग मतलब सेवा करना, गॉड मतलब भगवान। यहाँ पे क्या बोला है कि गाडगे बाबा इन गरीब लोगों की सेवा करके उनको लगता था कि वो भगवान की सेवा करते थे। ये सोचते थे कि इन लोगों की सेवा करने से ही भगवान के सेवा करने का रास्ता है। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। आप इसे अच्छे से पढ़ लो और रिवाइज कर लो। अभी अगले वीडियो में मैं आपको इसके क्वेश्चन दूंगा। ठीक है, तो अभी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.